सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब। यहाँ पर आयुष कोर्सेज़ के लिए फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग की डेट्स आ चुकी हैं और यहाँ पर आपको पता है कि इन लोगों ने बोला था कि 22 मार्च से फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग होगी आयुष कोर्सेज़ के लिए, लेकिन इन लोगों ने अब डेट चेंज की है और यहाँ पर नए डेट्स अनाउंस किए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो। अब जो आयुष कोर्सेज जिसमें आपका B U M S, B A M S and B P T है, इसका जो first round of online counselling होगी वो यहाँ पर 25 मार्च से लेकर 28 मार्च तक होगी। यहाँ पर आप देख सकते हो, जो कि पहले इन लोगों ने बोला था 22 मार्च से लेकर 25 मार्च तक। ओके, 22 मार्च से लेकर 25 मार्च तक इन लोगों ने पहले बोला था, लेकिन अब यहाँ पर इन लोगों ने डेट चेंज की है। अब यहाँ पर आयुष कोर्सेज के लिए जो फर्स्ट राउंड होगा वो 25 मार्च से लेकर 28 मार्च तक होगा। और यहाँ पर जिन बच्चों ने रजिस्ट्रेशन की है वही यहाँ पर एलिजिबल हैं काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए, जिनका नाम प्रोविजनल मेरिट लिस्ट में आया है, जो इन लोगों ने अपलोड किया था प्रोविजनल मेरिट लिस्ट, जो अपडेटेड प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है, जिसमें आप लोगों ने अपनी रैंक देखी होगी, सब कुछ नाम जो भी उसमें है, रोल नंबर, नीट का स्कोर, जो अपडेटेड प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आज से कुछ दिनों पहले आया था, उसी में आपको अपनी रैंक देखनी है। एक तो नीट एम बी बी एस और बी डी एस के लिए प्रोविजनल मेरिट लिस्ट निकला था, लेकिन उसके बाद जो अपडेटेड प्रोविजनल मेरिट लिस्ट निकला उसी में आपको अपनी रैंक देखनी है, जो दूसरा वाला प्रोविजनल मेरिट लिस्ट निकला आयुष कोर्सेज के लिए, तो उसी के बेसिस पे यहाँ पर काउंसलिंग होगी, फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग जो कि 25 से लेकर 28 मार्च तक होगी। और यहाँ पर आपको एक चीज़ याद रखनी है कि जो first round of online counselling है वो ऑनलाइन काउंसलिंग है, आपको jkbopee की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके प्रेफरेंसेस देने हैं, चॉइस फिलिंग करनी है। Online first round of counselling को ही हम चॉइस फिलिंग कहते हैं, उसी को हम कहते हैं filling up of preferences. Online counselling में क्या होता है कि आपको प्रेफरेंसेस फिल करने हैं कॉलेजेस के लिए। आप पहले नंबर पे कोई कॉलेज रखोगे, उसके बाद दूसरे, तीसरे, चौथे, इसी तरीके से कोर्स में आप B A M S suppose पहले रखोगे या बी यू एम एस, जो भी आपकी प्रेफरेंस होगी, तो उसी को हम first round of online counselling कहते हैं। उसी में आपको प्रेफरेंसेस देनी है, उसी में आपको चॉइस फिलिंग सबमिट करने हैं कॉलेजेस एंड कोर्सेज के लिए। उसके बाद आपका सिलेक्शन लिस्ट निकलेगा।